Good morning students, how are you बेटा, कैसे हो आप लोग? सो, बेटा today we new thought of the day, you will never have this day again, so make it count. ये दिन क्या है, दोबारा नहीं आएगा, इसलिए हमें इस दिन को क्या करना है, काउंट करना है, गिनते रहना है, क्योंकि एक बार जो दिन चला गया है वो वापस नहीं आता है। ऐसे आपका समय भी है, एक बार जो चला जाता है तो वापस नहीं आता है। तो ना तो आप अपने दिन को वेस्ट करिए और ना ही अपने टाइम को वेस्ट करिए। अपने दिन का भी पूरा पूरा उसका क्या करिए, यूज़ करिए, है ना। पूरा पूरा आपको क्या करना है, यूज़ करना है। जो आप दिन में काम करते हैं, आपका जैसे होमवर्क है, आपकी पढ़ाई है, और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ है जो आप मॉर्निंग में उठते हो करते हो, तो आप सिर्फ अपनी पढ़ाई पे फोकस करिए, उस पर ध्यान दीजिए, तो आपका क्या होगा, जब आज पे आप ध्यान दोगे तब जाके आपका कल बहुत अच्छा होगा। तो हमें मतलब अपने जो प्रेजेंट है, जो आज का दिन है, वो उस पे ध्यान देना है, ताकि हमारा जो कल है वो और भी अच्छा हो जाए। तो इसीलिए अपनी पढ़ाई पे ध्यान दीजिए और अपने अपनी पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस करिए। सो, बेटा आ, वैसे तो ए, मैं नाइन चैप्टर पढ़ाऊँगी, लेकिन उससे पहले एट चैप्टर का हम रिवीजन करेंगे। हमने इसमें क्या पढ़ा था, हमने इसमें हाउस के बारे में पढ़ा था, घर कितने प्रकार के होते हैं, घर हमें कैसे रखना चाहिए, घर हाउस में कितने रूम होते हैं, हमने इसमें ये पढ़ा था। तो हमें घर की क्यों ज़रूरत हो, होती है, तो आप बताइए हमें घर की किस लिए ज़रूरत होती है। हम घर में रहते हैं और उस अपने घर में हम प्रोटेक्ट रहते हैं, I mean safe रहते हैं, सुरक्षित रहते हैं। तो घर हमें किससे बचाता है, घर हमें धूप, पानी, हवा, बारिश, चोर और जानवरों से बचाता है, है ना। जैसे लिखा है heat, cold, wind, rain, animal and thief से बचाता है। तो हमें अपने घर में ही रहना है। इस टाइम कोरोना वायरस चल रहा है, तो हमें कौन, हमें कौन प्रोटेक्ट कर रहा है, हमें अब हमारा घर ही तो बचा रहा है। घर से अगर हम बाहर नहीं निकलेंगे तो कोई भी बैक्टीरिया, कोई भी जर्म्स हमारे घर अंदर, अंदर नहीं आ सकते हैं। जब आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तभी आप घर घर से बाहर निकलिए, वरना बिल्कुल घर से बाहर मत निकलिए, घर पे ही रहिए, सेफ रहिए। तो जो दो तरह के घर होते हैं ना, types of houses, there are two types. एक कच्चा हाउस होता है, एक पक्का हाउस होता है। तो सबसे पहले हम पक्के हाउस की बात करते हैं। कुछ घर छोटे होते हैं और कुछ घर बड़े होते हैं, है ना। कुछ घर छोटे होते हैं और कुछ घर बड़े होते हैं। तो जो <clears throat> जो पक्के घर होते हैं वो किससे बने होते हैं? स्टील से, सीमेंट से, ईंटों से बने होते हैं। इसलिए ये घर कैसे होते हैं? पक्के घर होते हैं। ये घर स्ट्रांग होते हैं, मजबूत होते हैं। ये घर इसलिए मज-, मजबूत क्यों होते हैं? क्योंकि तेज़ हवा, ज़्यादा बारिश से ये घर क्या होंगे? खराब नहीं होंगे, टूटेंगे नहीं, है ना। इसीलिए ये घर पक्के होते हैं। पक, इसको इसीलिए हम पक्का हाउस बोलते हैं। पक्का हाउस बहुत तरीके से आता है। कुछ पक्के हाउस लंबी टॉल बिल्डिंग होती हैं, कुछ पक्के हाउस बंगले टाइप के होते हैं, कुछ पक्के हाउस फ्लैट तरह के होते हैं। तो पक्का हाउस क्या है? They are very strong house. और जो कच्चा हाउस होता है, जैसे ये कच्चा हाउस जो होता है वो घास फूस से बनता है, सूखी लकड़ियों से बनता है, तो ये जो है स्ट्रांग नहीं होता है। ये क्या होता है? ये स्ट्रांग नहीं होता है। They are not very strong. क्या बारिश में ये क्या हो जाता है? बारिश में पानी छूने लगता है, ज़्यादा बारिश हो जाए, ज़्यादा पानी हो जाए, ज़्यादा बाढ़ आ जाए तो ये बह जाता है। इसीलिए ये क्या है? हमारा कच्चा हाउस है। और आपको रूम्स इन अ हाउस, घर में बहुत तरह के रूम्स होते हैं, जैसे किचन हो गया, बाथरूम हो गया, डाइनिंग रूम हो, डाइनिंग रूम हो गया, लिविंग रूम हो गया। तो घर में बहुत तरह के रूम होते हैं जिनका हम तरह तरह से यूज़ करते हैं, जिनका अलग अलग यूज़ है। जैसे किचन में हम खाना बनाते हैं, बाथरूम में हम नहाते हैं, कपड़े धुलते हैं, और, और बेडरूम में हम आराम करते हैं, सोते हैं, डाइनिंग रूम में हम खाना खाते हैं। तो घर में बहुत तरह तरह के रूम होते हैं जिनके अलग अलग क्या है, यूजेस हैं। और हमें अपने घर को कैसे रखना है? हमें अपने घर को साफ़ सुथरा करके रखना है। जब हमारा घर साफ रहेगा तो क्या है, हमारा घर बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। और हमें अपने घर को अगर ब्यूटीफुल बनाना है तो उसको साफ़ करके रखना है और रखना चाहिए, उसको डेकोरेट करिए, उसको सजाइए। आपको टाइम मिल रहा है पढ़ा, आ, हम ये नहीं कहते पूरे टाइम आप पढ़ाई करिए, फोर आवर पढ़ाई करिए, फिर वन आवर टू आवर कुछ एक्टिविटी करिए। इसी में आप, आप छुट, आप समझ लीजिए कि इस टाइम तो आप स्कूल नहीं जा रहे हैं, तो क्या है, कुछ कुछ एक्टिविटी करके अपने घर को ही डेकोरेट करिए, तो क्या है, बहुत अच्छा लगेगा। जब कोई आएगा तो आपका क्या, आपकी तारीफ़ करेगा कि अरे वाह, बहुत अच्छा बनाया है। तो पढ़ाई के साथ साथ एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ भी होना ज़रूरी है। तो अपने घर को डेकोरेट करिए।
अब हम अप, अपने नए चैप्टर की में बात करेंगे। तो हमारा नया चैप्टर है क्लॉथ्स we where. हमारा नया चैप्टर क्या है? क्लॉथ्स we where. तो हम अपने नए चैप्टर में कपड़ों के बारे में सीखेंगे कि कपड़े किस तरह के होते हैं, डिफरेंट कपड़ों के बारे में, डिफरेंट यूनिफॉर्म्स के बारे में, है ना, और अपने कपड़ों की देखभाल हमें कैसे करनी चाहिए। तो let we start. What clothes are you wearing today? आज आपने कौन से कपड़े पहने हैं? बताइए, आज आपने कौन से कपड़े पहने? समर सीजन है तो समर सीजन के कपड़े अलग होते हैं, विंटर सीजन के कपड़े अलग होते हैं, रेनी सीजन के में जो कपड़े पहने जाते हैं वो अलग होते हैं। तो आज आपने कैसे कपड़े पहने हैं? मैंने तो कॉटन क्लॉथ पहना है। तो हम इस सीजन में, समर सीजन में कॉटन क्लॉथ पहने, तो मैंने यहाँ पे कॉटन क्लॉथ राइट किया है। ओके, फिर देखिए, why do we need cloth, why why do we need cloth? हमें कपड़ों की आवश्यकता क्यों है? बताइए। हमें कपड़ों की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि हमारी बॉडी उससे, हमारा शरीर उससे ढका रह सके। तो देखिए, we need cloth to cover our body. हमें अपने शरीर को ढकने के लिए कपड़े चाहिए। हमें अपने शरीर को ढकने के लिए क्या चाहिए? हमें अपने शरीर को ढकने के लिए कपड़े चाहिए। They protect us from the sun, cold and wind and rain. They make us look neat and smart. ठीक है, ढकने के लिए कपड़े चाहिए। वे हमें, कपड़े हमें धूप, ठंड, हवा और बारिश से बचाते हैं। वे हमें साफ और स्मार्ट दिखाते हैं, है ना। हमें, हम कपड़े क्यों पहनते हैं? जिस, उससे हमारी बॉडी ढकी रहती है और हम कपड़ों से प्रोटेक्ट रहते हैं, सेफ रहते हैं, सुरक्षित रहते हैं। किससे? तेज हवा से, तेज धूप से, तेज बारिश से। तो हमारी बॉडी उससे क्या रहती है? कपड़ों से प्रोटेक्ट रहती है, सुरक्षित रहती है। और जब हम साफ सुथरे कपड़े पहनेंगे तो और भी ज़्यादा क्या लगेंगे? सुंदर लगेंगे, बहुत ज़्यादा स्मार्ट लगेंगे। तो हमें साफ सुथरे ही कपड़े पहनने चाहिए, ठीक है। अब फिर आप देख रहे हैं, look at this picture of some cloth that we wear. देखिए कुछ कपड़ों की तस्वीरें जो हमने पहनी हैं। तो उससे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं, ये कुछ पिक्चर हैं, ठीक है। Which of these are worn by boys and man, circle them with a blue pencil. इनमें से कौन से कपड़े लड़कों के हैं, लड़के लड़के कौन से कपड़े पहनते हैं, उनको हमें नीली पेंसिल से करना है, मीन्स ब्लू पेंसिल से। और, और which of these worn by girls and women, circle them a red pencil. और उनको जो लड़कियां कपड़े पहनती हैं उनको रेड पेंसिल से। तो मैंने यहाँ पे पहले से करके रखा है।
ठीक है? आप देखिए आप, जैसे टी शर्ट है तो टी शर्ट कौन पहनता है? टी शर्ट लड़के पहनते हैं। तो देखिए यहाँ पे ब्लू पेंसिल से मैंने किया हुआ है। शॉर्ट्स लड़के पहनते हैं तो इसको ब्लू पेंसिल से करना है। फ्रॉक फ्रॉक कौन पहनता है? गर्ल्स, तो इसको रेड पेंसिल से करना है। कोट ब्लू कौन पहनता है? लड़के पहनते हैं। तो बेटा लड़कियों के कपड़े अलग होते हैं और लड़कों के कपड़े अलग होते हैं। ये नहीं कि सेम सेम सबके कपड़े होते हैं, नहीं, गर्ल्स के कपड़े अलग होते हैं, बॉयज़ के कपड़े अलग होते हैं। डिफरेंट डिफरेंट तरह के कपड़े होते हैं ना। गर्ल्स जो है फ्रॉक है, सलवार कमीज है और कुर्ता पैजामा है, साड़ी है, स्कर्ट टॉप है, तरह तरह के कपड़े होते हैं। और जो बॉयज़ होते हैं उनकी पैंट है, शर्ट है, ट्राउज़र है, जैकेट है, तो तरह तरह के कपड़े होते हैं। गर्ल्स के अलग होते हैं और बॉयज़ के कपड़े अलग होते हैं। समझ में बात आ रही है? फिर आप देखिए यहाँ पे लिखा है which of which of these clothes do you do your family member wear, do the wear cloth which are not show here. आपके परिवार के सदस्य कौन से कपड़े पहनते हैं? क्या वे कपड़े पहनते हैं जो यहाँ नहीं दिखाए गए हैं? यस, हमारे फैमिली मेंबर कपड़े पहनते हैं ना, सब लोग कपड़े पहनते हैं। कुछ कपड़े यहाँ पे दिखाए गए हैं और कुछ कपड़े नहीं दिखाए गए हैं। बहुत तरह के कपड़े होते हैं, बहुत ही तरह के, जिस तरह के आप बना सकते हैं, बहुत तरह की डिजाइन में कपड़े आते हैं, आपने खुद ही देखे होंगे। तो हाँ, हमारी फैमिली, हमारा परिवार कपड़े पहनती है और बहुत तरह तरह के कपड़े पहनती है। ठीक है, अब आप फिर देखिए यूनिफॉर्म्स। यूनिफॉर्म्स मीन्स होती है वर्दी। यूनिफॉर्म मीन्स होती है वर्दी। आप भी यूनिफॉर्म पहनते, आपकी स्कूल यूनिफॉर्म है, सबकी अलग अलग तरह की यूनिफॉर्म होती है। जो जैसा काम करता है उस उनके जो जैसे काम करता है उनकी उस उसी काम के हिसाब से यूनिफॉर्म होती है। स्पेशल यूनिफॉर्म, खास कपड़े। Some people wear special clothes to work. कुछ लोग काम करने के लिए विशेष कपड़े पहनते हैं ना, कुछ लोग काम करने के लिए विशेष तरह के कपड़े पहनते हैं। जैसे स्कूल ड्राइवर जो आपके भैया हैं वो खा कुछ और कपड़े पहनते हैं, ब्लू कलर पहनते हैं, खा मतलब ब्राउन कलर के कपड़े पहनते हैं। जो डॉक्टर हैं उन वो वाइट कलर के पहनते हैं। जो पुलिस है वो और तरह के कपड़े पहनते हैं। जो आपका पोस्टमैन है वो अलग तरह के कपड़े पहनते हैं।
तो जितने तरह के काम, उतने तरह की यूनिफॉर्म्स होती हैं, उतने तरह की यूनिफॉर्म्स होती हैं, ठीक है? उन उन यूनिफॉर्म उन खास कपड़ों को हम यूनिफॉर्म बोलते हैं, ठीक है? Children also wear a uniform to school. जो बच्चे होते हैं वो कहाँ स्कूल पहन के जाते हैं, स्कूल क्या पहन के जाते हैं? यूनिफॉर्म, है ना? आपकी स्कूल यूनिफॉर्म है, आपकी स्कूल यूनिफॉर्म आपको दर्शाती है, आपकी यूनिफॉर्म आपको दर्शाती है, आपको बता, सब बताती है कि आप कहाँ जा रहे हैं, स्कूल में। तो जो आपने भी तो खास तरह के कपड़े पहने हैं, स्कूल यूनिफॉर्म। तो देखिए पुलिस वुमेन ने अलग तरह के कपड़े पहने हैं, नर्स ने अलग तरह के कपड़े पहने हैं एंड डॉक्टर ने अलग तरह के कपड़े पहने हैं। तो तरह तरह की यूनिफॉर्म्स होती हैं जो जैसा काम करता है। ओ, समझ में बात आई? फिर हम बात कर रहे हैं काइंड्स ऑफ क्लॉथ्स की। We wear different kinds of cloth and different times. We different times, हम अलग अलग समय पर अलग अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। सही, ये क्या है? करेक्ट है। हम अलग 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 समय पर अलग अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। We need to wear cloth that keep us cool when it is hot. Some cloth are made of cotton. Okay, हमें ऐसे कपड़े पहनने की जरूरत है जो गर्म होने पर हमें ठंडा रखे, ठीक है, जो गर्म रहने पर हमें ठंडा रखे। कुछ कपड़े सूती कपड़े से बने होते हैं। Cotton cloth are light and keep us cool. जो हल्के जो हल्के कपड़े होते हैं और हमें we get cotton from the cotton plant, जो और हमें ठंडा रखते हैं। हमें कपास के पौधे से कपास मिलता है। समझ में बात आई? हम अलग अलग समय पर अलग अलग तरह के कपड़े पहनते हैं, है ना? अलग अलग समय पर अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। आप अब समर सीजन में आप विंटर सीजन के कपड़े तो नहीं पहनोगे, तो हमें वैसे कपड़े पहनने चाहिए जो हमारे ऐसे समर सीजन है जो हमारी बॉडी को क्या रख सके, ठंडा रख सके। तो हम समर सीजन में कॉटन क्लॉथ पहनते हैं। कॉटन <clears throat> हमें समर सीजन में हल्के मुलायमदार कपड़े पहनने चाहिए। हल्के मुलायमदार कपड़े पहनने से हमारी बॉडी को क्या होगा, हमारी बॉडी ठंडी रह सकेगी, है ना, उसको हवा मिल सकेगी, हमारी बॉडी को हवा मिल सकेगी। और हमें कॉटन प्लांट, कॉटन कहाँ से मिलता है? कॉटन प्लांट से। कपास कहाँ से मिलता है? कपास के पौधे से हमें कपास मिलता है। कपास मीन्स रुई। तो बच्चों, जो कॉटन है, जो कपास है, उसको हिंदी में रुई भी बोलते हैं, आप कपास भी कहते हैं। तो हमें समर सीज़न में कैसे कपड़े पहनने चाहिए? समर सीज़न में हमें हल्के मुलायमदार कपड़े पहनने चाहिए, ठीक है? जिससे हमारी बॉडी ठंडी रह सके। अब सुनिए, when it is cold, sorry, when it is cold we need to wear cloth that keep us warm. Some cloth are made of wool. Wool जब जब मौसम कैसा हो, जब ठंडा ठंडा होता है तो हमें ऐसे कपड़े पहनने होते हैं जो हमें गर्म रखे। कुछ कपड़े ऊन के बने होते हैं। Woollen cloth helps to keep our body warm. We get wool from animals such as a sheep, sheep, goats, rabbits, etc. ऊनी कपड़े हमारे शरीर को गर्म रखने में मदद करते हैं। हमें भेड़, बकर, बकरी, खरगोश आदि जानवरों से ऊन मिलता है, ठीक है। अब जैसे वुलन है, वुलन क्लॉथ कब पहनने चाहिए? वुलन क्लॉथ विंटर में, ठंड के सीजन में हमें, सर्दियों के सीजन में हमें गर्म कपड़े पहनने चाहिए और मोटे कपड़े पहनने चाहिए। गर्म कपड़े पहनने से हमारी बॉडी को, हमारी बॉडी को क्या हमें गर्मी मिलेगी और हम ठंड से बचे रह सकते हैं। समझ में बात आई? तो हमें वुलन में कैसे कपड़े पहनने चाहिए, सॉरी, हमें विंटर में वुलन कपड़े पहनने चाहिए। और वुलन हमको कहाँ से मिलता है? वुलन हमें शिप, गोट, रैबिट, भेड़, बकरी और खरगोश से मिलता है, ठीक है। जो उनकी जो उनकी आपने खरगोश देखा होगा, बकरियां देखी होंगी, शिप जो उनकी ऊपर जो खाल होती है, इस होती है वो कैसी रह, रहती है, रोएदार रहती है ना, तो उससे क्या मिलता है? ऊन मिलता है। तो समझ में बात आई? तो देखिए, we wear woollen cloth in winter and we wear cotton cloth in summer, ठीक है। We wear cotton cloth in summer. समझ में बात आई? फिर देखिए, when it is rain we wear a raincoat and jump boots. We also carry an umbrella. All of these help us to stay dry. जब बारिश होती है तो हमें एक रेनकोट और गम बूट पहनते हैं। हम सूखा, हमें सूखा रखने के लिए इन सब की मदद मिलती है। समझ में बात आ रही है? जब बारिश हो जाती है तो हम कैसे, हम रेनकोट पहनते हैं अपने बॉडी को भीगने से बचाने के लिए, अपने शरीर को बचा, भीग कि हम ना भीगे तो छाते का यूज़ करते हैं और रेनकोट का यूज़ करते हैं, और अपने पैरों को भीगने से हम जंप बूट्स का, जूतों का, खास जूतों का यूज़ करते हैं। तो हम बारिश के बरसाती मौसम में हम बरसाती कपड़े, रेनकोट को हम रेनकोट और बरसाती कपड़े भी बोल सकते हैं। समझ में बात आ रही है? फिर देखिए, what will happen if wear light cotton cloth in a winter. सर्दियों में हल्के सूती कपड़े पहनने से क्या होगा? अगर आप सर्दियों में हल्के सूती कपड़े पहनने होंगे तो सबसे पहले आपको ठंड लगेगी, क्योंकि सूती जो कॉटन क्लॉथ है वो बहुत ही ज़्यादा हल्के और मुलायमदार होते हैं। वो आपके शरीर को, आपके बॉडी को गर्म नहीं रख सकते हैं। वो कपड़े कब पहने जाते हैं? वो कपड़े समर सीज़न में पहने जाते हैं। इसीलिए हमें विंटर सीज़न में मोटे और गर्म दार कपड़े पहनने चाहिए, जिससे हमारी बॉडी गर्म रह सके। तो आप देखिए इधर। We wear different types of shoes to protect our feet. हम अपने पैरों की सुरक्षा के लिए विभिन्न प्रकार के जूते पहनते हैं, है ना। हमें अपने पैरों की सुरक्षा के लिए हम विभिन्न प्रकार के जूते पहनते हैं। जैसे हमने बताया ना, बरसात मौसम में हम जम्बूट्स पहनते हैं। आप अगर कहीं बर्फीली जगह में जहाँ पे बर्फ़ गिरी हो तो वहाँ भी हम खास तरह के जूते पहनते हैं। अगर आप ऐसे नॉर्मल जूते पहन के चले जाएँगे तो क्या हो गया, आपके पैरों में बहुत ही ज़्यादा ठंड लग जाएगी और आपका आपका जो ब्लड है वो वहीं पर रुक जाएगा, ब्लड सर्कुलेशन नहीं होगा। तो हम जैसे बर्फीली जगह में खास तरह के जूते पहनते हैं, जिससे वो ऐसे जूते होते हैं उन जो बर्फ़ की ठंडक होती है आपके पैरों के अंदर तक नहीं आती है, इसलिए वो खास तरह के जूते होते हैं। तो समझ में बात आई। Our special days such as our birthday, festival and other celebration, we wear special cloth. We wear special cloth. हमारे जन्मदिन, त्यौहार और अन्य समारोह जैसे विशेष दिनों में हम विशेष कपड़े पहनते हैं। ठीक है, हम जैसे हमारा बर्थडे हो गया, कोई भी फेस्टिवल हो गया, इतने सारे फेस्टिवल आते हैं, कोई होली हो गई, दिवाली हो गई, है ना। तो हम क्या करते हैं, जैसे आपके घर में शादी होती है तो आप खास तरह के, आप और भी खास तरह के कपड़े जिससे आप और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल और भी ज़्यादा स्मार्ट लगो, तो हम वैसे कपड़े पहनते हैं अपने बर्थडे पे या फेस्टिवल पे, कोई भी उस सेलिब्रेशन हो गया तो हम खास तरह के कपड़े पहनते हैं, खास तरह के विशेष कपड़े पहनते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं जिससे हम और भी ज़्यादा अच्छे लगें। ठीक है। Sometimes women wear saris and men wear dhoti kurta and kurta pyjama made out of a special material called silk. तो कुछ कुछ समय में जो औरतें हैं वो साड़ी और जो <clears throat> आदमी है, मैन है, वो धोती कुर्ता, कुर्ता पैजामा कब पहन, made out of a special material called silk. Silk means होता है रेशम। रेशम के धागों से जो साड़ियाँ हैं, जो धोती कुर्ता है वो बनते हैं। जो साड़ियाँ हैं वो वुमेन, धोती कुर्ता, कुर्ता पैजामा मैन लोग पहनते हैं खास त्योहारों पे, खास दिन पे, कुछ शादी हो गई, कुछ फ़ंक्शन हो गया तो उस पर हम अच्छे और भी ज़्यादा और बहुत ज़्यादा ही अच्छे कपड़े पहनते हैं, जिससे हम और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल और स्मार्ट दिखें। तो आप ब्यूटीफुल स्मार्ट कब दिखेंगे? जब आप अच्छे कपड़े, क्लीन कपड़े, साफ़ कपड़े पहनेंगे। ठीक है? We get silk from silk worms ठीक है? सिल्क वॉर्म्स तो सिल्क वॉर्म जो होता है, रेशमी कीड़ा होता है, उसी से हमको क्या मिलती है? सिल्क मिलती है। ठीक है? तो हमें हमें साफ़ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। अब देखिए taking care of our cloth हमें अपने कपड़ों की देखभाल कैसे करनी चाहिए? तो we should always wear clean cloth हमें साफ़ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। Cloth should be washed with soap and water remove dirt and stains cloth हमें क्या करना चाहिए? धुलना चाहिए किससे? पानी और साबुन से। उनकी गंदगी को साफ़ करना चाहिए, उनके डर्टी को, डस्ट को साफ़ करना चाहिए। They should be iron after they are washed जब वो सूख जाए तो उसको प्रेस करना चाहिए। तो हमें साफ़ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। आप साफ़ कपड़ों को धुलिए और धूप में क्या करना चाहिए? उसको अच्छे से सूखने सूखने देना चाहिए। जब वो अच्छे से सूखेंगे तो जो और भी जो बैक्टीरिया है, जम्स है, वो धूप में मर जाएँगे धूप की गर्मी से। तो हमें अपने कपड़ों को अच्छे से धूप दिखानी चाहिए, फिर उनको प्रेस करना चाहिए और कपड़ों को अच्छे से साफ़ रखना चाहिए। फिर देखिए वैल्यूज एंड लाइफ स्किल में what do you do cloth that are too small for you. आपके कपड़े अगर छोटे हो जाते तो आप क्या करते हैं? उनको फेंक देते हैं। फेंकना नहीं चाहिए। अगर आपके कपड़े छोटे हो गए हैं तो उनको धुल करके क्या करना चाहिए? जो पुअर बच्चे हैं उनको दे देना चाहिए जिनको इन कपड़ों की ज़रूरत है। आपके पास तो बहुत छोटे कपड़े हो गए हों तो आपको रखने से क्या फ़ायदा है? आप उनको गरीब बच्चों में बांट सकते हैं। तो समझ में बात आई कि हमें क्या करना है? समझ में बात आ रही है? फिर देखिए आपकी एक्सरसाइज है, ये आपको होमवर्क में करनी है, ठीक है? मैंने यहाँ पे फिल की है। Cloth protect us from heat and cold. Cloth हमें किससे बचाता है? हीट, गर्मी और सर्दियों से बचाता है। We wear cotton cloth in summer. Summer में हम कैसे कपड़े पहनते हैं? सूती कपड़े। We wear woollen cloth in winter. Winter में हम कैसे कपड़े पहनते हैं? वुलन कपड़े, ऊनी कपड़े। Children wear a uniform to school. Children school जाते तो क्या पहनते हैं? यूनिफॉर्म। वर यूनिफॉर्म मीन्स होता है वर्दी। We should wear cloth हमें कैसे कपड़े पहनने चाहिए? क्लीन या डर्टी क्लीन कपड़े। ठीक है? फिर ये है आपका true and false and question answer ठीक है? कि why do we need cloth हमें कपड़ों की क्यों ज़रूरत होती है? तो we need cloth to cover our bodies हमें अपने बॉडी को ढकने के लिए कपड़ों की ज़रूरत होती है। तो आपको होमवर्क में सब करना है और पिक्चर्स भी बनाना है। ठीक है? पिक्चर्स भी बनाना हम बताएँगे किसका पिक्चर बनाना है। तो आपको चैप्टर समझ में आया कि हम कपड़े क्यों पहनते हैं? अपने बॉडी को ढकने के लिए कपड़ों का यूज़ हम करते हैं, जिससे हमारी बॉडी जिससे हमारी बॉडी ढकी रह सके, कपड़े हमको प्रोटेक्ट करते हैं और यूनिफॉर्म्स तरह तरह की यूनिफॉर्म्स होती हैं, जो जैसा काम करता है उनकी यूनिफॉर्म वैसी रहती है। कॉटन कॉटन क्लॉथ हम समर सीज़न में पहनते हैं, वुलन क्लॉथ हम विंटर सीज़न में पहनते हैं। कॉटन कॉटन हमें कॉटन प्लांट से मिलता है और वुलन हमें एनिमल से मिलता है। एनिमल्स जैसे शीप्स, गोट्स, रैबिट से मिलता है और बारिश में हम बरसाती कपड़े पहनते हैं मतलब रेन कोट कपड़े पहनते हैं। खास त्योहारों पे हम अलग अलग खास तरह के कपड़े पहनते हैं। तो कपड़ों को साफ़ रखिए और अपने आप साफ़ रखिए, घर को साफ़ रखिए, ठीक है? तो बेटा आपको होमवर्क यही करना, आपका कोड थर्टी फाइव है, अपना ध्यान रखिए, सबका ध्यान रखनी, रखिए। Thank you.